Hello everyone, this is Avi Jain. Welcome to our YouTube channel Saraswati Vidya Pathshala. Friends, आज हम बात करेंगे पल्लवकालीन स्थापत्य कला की। ठीक है, तो देखते हैं पल्लव कला के विकास की शैलियों को क्रमशः महेंद्र शैली, मामल शैली और राजसिंह शैली। जो महेंद्र शैली है उसका समय पीरियड, टाइम पीरियड क्या है? समय काल 610 से 640 ईस्वी, और मामल शैली का 640 से 674 और राजसिंह शैली का 674 से 800 ईस्वी। तो ये देखा गया है। ठीक है, तो पल्लव कला के विकास की शैलियों को क्रमशः महेंद्र शैली, मामल शैली और राजसिंह, ठीक है, महेंद्र शैली, मामल शैली और राजसिंह शैलियों में देखा जा सकता है। ठीक, आगे देखते हैं पल्लव राजा महेंद्र वर्मन के समय, ठीक, किसके समय? महेंद्र वर्मन के समय वास्तुकला में क्या आरंभ हुआ? मंडप निर्माण। मंडप निर्माण किसके टाइम में आरंभ हुआ? महेंद्र वर्मन के समय में। नेक्स्ट देखते हैं राजा नरसिंह वर्मन ने, राजा नरसिंह वर्मन ने चिंगलपेट में समुद्र किनारे महाबलीपुरम उर्फ मामल्लपुरम नामक नगर की क्या की स्थापना की और रथ निर्माण किया। ठीक है, रथ निर्माण का शुभारंभ किया। तो किसने किया? राजा नरसिंह वर्मन ने। ठीक है, कौन से नगर की स्थापना की? महाबलीपुरम उर्फ मामल्लपुरम। और किसके किनारे की? चिंगलपेट में समुद्र किनारे। ठीक है, और इन्होंने रथ का भी शुभारंभ किया। पल्लव काल में रथ या मंडप दोनों ही प्रस्तर काटकर बनाए जाते थे। अब पल, रथ और मंडप कैसे बनाए जाते थे? प्रस्तर को काटकर। ठीक है, किस काल में? पल्लव काल में। पल्लव काल में रथ या मंडप दोनों ही प्रस्तर काटकर बनाए जाते थे। पल्लव कालीन आदि वराहाय, महिषमर्दिनी, पंच पांडव, रामानुज आदि मंडप विशेष रूप से प्रसिद्ध है। ये मंडप के नाम हैं कि महिषमर्दिनी है, पंच पांडव है और रामानुज और आदि वराहाय। तो ये पल्लवकालीन मंडप हैं जो विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। रथ मंदिर मूर्ति कला का सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, अब इन रथ मंदिरों में कौन सा रथ मंदिर है जिनमें द्रौपदी रथ, नकुल सहदेव रथ, अर्जुन रथ, भीम रथ, गणेश रथ, पिंडारी रथ तथा वलयनकुट्टई प्रमुख है। ठीक है, तो ये रथों के नाम हैं जो मूर्ति कला का सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करते हैं और पल्लवकालीन स्थापत्य कला के नमूने हैं। ठीक है, आगे इन आठ रथों में द्रौपदी रथ एक मंजिला और छोटा है, ठीक है। जो अभी मैंने आपको नाम बताए हैं उनमें द्रौपदी रथ जो है वो एक मंजिला है और छोटा है, बाकी सात रथों को सप्त पैगोड़ा कहा जाता है, ठीक है। सातों रथों को क्या कहा जाता है? सप्त पैगोड़ा। बाकी पल्लव काल की अंतिम एवं महत्वपूर्ण राजसिंह शैली में रॉक कट आर्किटेक्चर के स्थान पर पत्थर, ईंट आदि से मंदिरों का निर्माण शुरू हुआ है, ठीक है। किसमें? पल्लव काल की अंतिम सबसे लास्ट और महत्वपूर्ण राजसिंह शैली, कौन सी शैली? राजसिंह शैली। उसमें किसका आरंभ हुआ? रॉक कट आर्किटेक्चर का। रॉक कट आर्किटेक्चर के स्थान पर, मतलब रॉक को काटने के स्थान पर, ठीक है, किस किस चीज़ों का यूज़ हुआ? पत्थर, ईंट आदि से मंदिरों का निर्माण शुरू हुआ। पहले रॉक कट से थे मंदिर बनते थे, लेकिन उसके बाद राजसिंह शैली में क्या हुआ है? पत्थर, ईंट आदि से मंदिर निर्माण शुरू हुआ है, ठीक है। राजसिंह शैली के उदाहरण क्या है? महाबलीपुरम के तटीय मंदिर, अर्काट का पनमलाई मंदिर, कांची का कैलाशनाथ और बैकुंठ पेरुमल का मंदिर आते हैं। तो अगर पूछा जाता है कि राजसिंह शैली के उदाहरण दीजिए मंदिरों के, कौन से आएंगे? महाबलीपुरम का तटीय मंदिर आ जाएगा, अर्काट का पनमलाई मंदिर, कांची का कैलाशनाथ और बैकुंठ का बैकुंठ पेरुमल का मंदिर आ जाएगा। किसका? राजशैली, राजसिंह शैली का, ठीक है। आगे पल्लव काल के नंदीवर्मन और अपराजिता शैली में संरचनात्मक मंदिर निर्माण शुरू हुआ और दक्षिण भारत में एक स्वतंत्र शैली उभरी जिसे क्या कहा गया? द्रविड़ शैली कहा गया, ठीक है। तो ये कुछ छोटे से नोट्स थे पल्लवकालीन स्थापत्य कला से रिलेटेड जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप इनको अच्छे से देखना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जो सभी के लिए हेल्पफुल रहे, ठीक है ना। सभी लोग देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। Thank you very much.